तो इस वीडियो में lockdown e pass online बनाने का कंप्लीट तरीका आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप सभी लोगों को पता ही होगा कि सभी राज्य अपने अपने हिसाब से, अपने नियम से अपने स्टेट में लॉकडाउन लगा रहे हैं और अगर किसी व्यक्ति को अपने स्टेट से किसी दूसरे स्टेट में जाना हो या फिर किसी को राशन लेने जाना हो किसी अदर स्टेट में या फिर अपने ही स्टेट में अगर राशन लेना हो, अपने ज़िले के अंदर लेना हो, तो इसके लिए e-pass बनाना ज़रूरी है। अगर e-pass नहीं है तो आपको फ़ाइन भी लगेगा, हो सकता है आपको जेल भी हो जाए। तो ऑनलाइन e-pass बनाने का कंप्लीट तरीका इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं आपका e-pass कुछ इस प्रकार से बनेगा। ये e-pass आप कैसे बना सकते हैं ऑनलाइन से, इसका कंप्लीट जानकारी देखने को मिलेगा। तो बने रहिएगा इस वीडियो में लास्ट तक पूरी जानकारी लेने के लिए। सबसे पहले e-pass बनाने के लिए हम इस वेबसाइट में आएंगे। इस वेबसाइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आपको अपने स्टेट से बाहर जाना हो या फिर अपने स्टेट में ही रहना हो या फिर किसी अदर स्टेट में अपने स्टेट में आना हो, इसके लिए यहीं से आप e-pass बना सकते हैं। राशन, सब्जी, दूध वगैरह खरीदने के लिए, इंडस्ट्रियल काम के लिए या फिर एग्रीकल्चर काम के लिए या फिर फैक्ट्री वर्कर के लिए यहीं से e-pass बनाए जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो यहाँ रजिस्टर है पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर फिर से यहाँ कंफर्म करना है। नीचे यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। इसके बाद फिर से यहाँ कंफर्म पासवर्ड कर देना है। यहाँ पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। जैसे कि अगर आपका नाम आदिल हो गया तो आप यहाँ कैपिटल ए लिखेंगे, इसके बाद सब स्मॉल पर लिखेंगे, इसके बाद एक स्पेशल कैरेक्टर लगाना होगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं इनमें से कोई एक स्पेशल कैरेक्टर लगाएंगे। इसके बाद आपको कोई एक नंबर टाइप करना होगा, जैसे कि वन वन टू टू, इस प्रकार से यहाँ पर आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे। इसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मोबाइल नंबर डाल दिए हैं, एक पासवर्ड क्रिएट कर लिए हैं। इसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं you have successfully registered, यहाँ रजिस्ट्रेशन हो चुका है, ओके करेंगे। इसके बाद आपको फिर से लॉगिन पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा। आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड जो क्रिएट किए थे वो यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद ये कैप्चा यहाँ पर भरेंगे। इसके बाद यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, यहाँ पर आपको डी ओ बी सिलेक्ट करना है, यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आप अपने फादर का नाम डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना करंट एड्रेस डालना है, अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम और आप अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने नाम, D O B, फादर नेम, नीचे यहाँ पर करंट एड्रेस जो है वो डाल दिए हैं, स्टेट का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर दिए हैं और यहाँ पर उसके एरिया का पिन कोड डाल दिए हैं। इसके बाद यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफाइल सक्सेसफुली अपलोड, यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका प्रोफाइल 79% अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, ये पेंडिंग में है तो इसे हम डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ आधार नंबर डालेंगे और सेव पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका प्रोफाइल 100% कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिकॉर्ड अपडेट हो चुका है। इसके बाद ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका प्रोफाइल जो है 100% कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं e pass का ऑप्शन आ चुका है। इसके बाद यहाँ e pass पर क्लिक करेंगे, अप्लाई फॉर e pass इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर e pass आप किस डिस्ट्रिक्ट से पास करवाना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टाइप ऑफ e pass, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा और यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे कि आप e pass किस स्टेट के लिए चाहते हैं। जैसे कि आप इस स्टेट से किसी दूसरे स्टेट में अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ गोइंग आउटसाइड झारखंड, अगर आप झारखंड स्टेट के ही अंदर रहना चाहते हैं लेकिन किसी अदर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जाना चाहते हैं तो वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको अपने ही डिस्ट्रिक्ट में जाना है तो यहाँ पर वो सिलेक्ट कर सकते हैं with in the district boundary. और अगर किसी अदर स्टेट से आप झारखंड स्टेट में आना चाहते हैं तो यहाँ कमिंग इनसाइड झारखंड सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम यहाँ कमिंग इनसाइड झारखंड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको करंट एड्रेस डालना होगा, जैसे कि आप अभी किस जगह रह रहे हैं, किस स्टेट में, किस डिस्ट्रिक्ट में और उसका पता क्या है। तो यहाँ पर आप अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि हम यहाँ वेस्ट बंगाल सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर वेस्ट बंगाल किस डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हैं वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद किस एड्रेस में रह रहे हैं वो एड्रेस यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं विजिटिंग स्टेट, हम अभी वेस्ट बंगाल स्टेट से झारखंड स्टेट जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड स्टेट में विजिट करेंगे। किस ज़िले में विजिट करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं दुमका ज़िले में विजिट करेंगे। किस जगह विजिट करेंगे इस ज़िले के अंदर, वो जगह का नाम यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ कैटेगरी e pass सिलेक्ट करना होगा कि आप इस ज़िले के अंदर किस काम के लिए जा रहे हैं, वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा।
यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको ये सब ऑप्शन पढ़ लेना है और जो भी आपके हिसाब से ठीक लगे वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर अभी सिलेक्ट करूँगा पर्सन एंगेज इन इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्री एरिया के काम के लिए जा रहे हैं, तो यहाँ पर हम पर्सन एंगेज इन इंडस्ट्री के लिए सिलेक्ट कर दिए हैं। इसके बाद नीचे यहाँ पर टाइप ऑफ जर्नी में सिलेक्ट करना होगा कि आप वन वे चाहते हैं या विजिट एंड रिटर्न भी चाहते हैं, यानी कि आप जिस डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं उस डिस्ट्रिक्ट में एक बार जाकर रह जाएंगे या फिर वापस भी आएंगे। तो अगर आपको जाकर रह जाना है तो यहाँ वन वे सिलेक्ट करना है, अगर आपको जाकर आना भी है तो यहाँ विजिट एंड रिटर्न भी सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हम विजिट एंड रिटर्न सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर डेट सेलेक्ट करना होगा कि किस डेट में आप इस ज़िले के अंदर जाएंगे, इस स्टेट के अंदर। तो यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि हम यहाँ 18 तारीख को सिलेक्ट कर दे रहे हैं और वापस आएंगे 20 तारीख को। यहाँ पर दोनों डेट सेलेक्ट कर लिए, जैसे कि 18 तारीख को जाएंगे दुमका ज़िले के अंदर और 20 तारीख को वापस आएंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आपको टाइम भी सिलेक्ट करना होगा कि 18 तारीख को किस समय आप जाएंगे, जैसे कि 6 बजे यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और 20 तारीख को रिटर्न आएंगे रात 9 बजे तक। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सिलेक्ट कर दिए। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप किससे जाएंगे, टू व्हीलर से या फोर व्हीलर से। तो यहाँ हम टू व्हीलर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप कितने आदमी जाएंगे। तो यहाँ पर एक ही आदमी का ऑप्शन दिया गया है, एक बाइक में एक ही आदमी जा सकता है। नीचे यहाँ पर उस बाइक का नंबर डालेंगे, इसके बाद डिक्लेरेशन देंगे, ये सारे डिक्लेरेशन देंगे। इसके बाद यहाँ एग्री एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम सभी डिटेल, सभी एड्रेस फुल फिलअप कर दिए हैं। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ एग्री एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और हमारा e-pass जो है वो जनरेट हो जाएगा। ये वेबसाइट थोड़ा डाउन चलेगा, इसमें आपको कंटिन्यू करते रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं your certificate for e pass has been generate successfully, okay पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर e-pass के ऑप्शन पर फिर से आएंगे और डाउनलोड e-pass पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम अपना e-pass जो है वो डाउनलोड करके आप लोगों को दिखाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो e-pass जो है यहाँ डाउनलोड हो चुका है। व्यू पर क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हैं ये e-pass जो है हमारा बन चुका है। ये बहत्तर घंटों का e-pass हमने बनाए हैं, यानी तीन दिनों तक ये e-pass चलेगा। चलिए हम इसे प्रिंट करके निकाल लेंगे और जिसके लिए ये बनाए हैं उसे दे देंगे। तो इस प्रकार से आप खुद से e-pass बना सकते हैं ऑनलाइन के माध्यम से। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।